Welcome everybody, एक क्वेश्चन आई है जो कि विकास पांडे जी का क्वेश्चन है। इन, इनका कहना है कि मैं जो है वो SSC JE 2021 के लिए अप्लाई करूँगा तो जो फॉर्म की लास्ट डेट रहेगी उसके पहले का सर्टिफिकेट चाहिए ना ईडब्ल्यूएस का। तो देखिए, हाँ, अगर एसएससी की जितनी एग्जामिनेशंस होती हैं उन सभी का यही नियम है कि क्रूशियल डेट के पहले का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए और उसी फाइनेंशियल ईयर का होना चाहिए, उसी जो है वो वैलिड ईयर जो है वो आपका जो होगा वो उसी एक साल के अंतर्गत का होना चाहिए। जैसे अगर सपोज कीजिए कि आपकी जो फॉर्म अगर अगस्त में निकलती है, या फिर मैं एक जनरली बात कर रहा हूँ, सिर्फ जेई की बात नहीं कर रहा, जैसे फॉर्म जो है वो कोई लिख ली अक्टूबर में, ओके, अक्टूबर 2021 में कोई फॉर्म लिख ली, तो उसमें अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो जो लास्ट डेट होगी, सपोज़ कि 5 नवंबर जो है वो लास्ट डेट हुई, ओके, 5 नवंबर, तो आपके पास जो है सर्टिफिकेट 5/11/2021 से पहले का होना चाहिए और 1/4/2021 के बाद का होना चाहिए। ओके, मीन्स एक ही ईयर हो गई, फाइनेंशियल ईयर तो एक ही हो गई, और आपका सर्टिफिकेट 1 अप्रैल के बाद बना होना चाहिए और 5 नवंबर के पहले का बना होना चाहिए। और वैलिड ईयर आपका क्या हो जाएगा उस केस में, आपका वैलिड ईयर हो जाएगा 2021-22 और जो फाइनेंशियल ईयर है वो 2020-21 हो जाएगा, क्योंकि जो फाइनेंशियल ईयर होती है वो एक साल पीछे का लिखा जाता है और वैलिड ईयर करंट ईयर का लिखा जाता है। तो I hope कि आपकी जो है ये डाउट क्लियर हो गई होगी।